जॉब के दुरान आपको क्या बोलना चाहिए और कैसे बोलना चाहिए यह आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है साथ एक इंटर्विवर को यह जिजर माइन करने में हेल्प करती है कि क्या आप उस कंपनी के लिए स्ट्रॉंग कांडिडेट हो या नहीं हो या फिर इस जॉब के लिए फिट हो या नहीं हो तो आज के वीडियो में हम पांच ऐसी चीज़े डिसकुस करने वाले हैं जो आपको इंटर्विव के समय बिलकल भी बोलना है यानि कि उस चीज़ को अवाइट करना है और उसकी जग इंटर्विव में पूछा जाता है जादा बूचा जाता है तो इस và और अपको पूरी स्टॉरी बता आई है इस कोश्चन का आंसर आप शौड में जरी का önお願いします यह question पूछने का जो main motive होता है interviewer का वो यह होता है basically वो दो-तीन चीज़े जाना चाहते है पहला कि आप अच्छे से communicate कर पा रहे हो या नहीं दूसरा कि आपके लिए क्या important है आपकी चीज़ को preference दे रहे हो and third one is कि आप उस company या उस job के लिए fit हो या नहीं तो interviewer का main motive यही होता है इस question का पूछने का तो इसमें आपको ज़्यादा डिटेल में answer नहीं करना है आपको answer क्या करना है 3-4 elements से उसमें आप अलग-अलग element में आप अपने तरीके से answer कर सकते हो लेकिन कोशिश करो आप अपने answer को summarize और short तरीके से दो और इसमें आप क्या गड़ सकते हो पहला आप अपना नाम हो आप जहां पर रह रह रहे हो यह बता सकते हो ठीके दूसरा आप अपने education qualifications दे सकते हो लेकिन important है कि आप 10th और 12th के marks भी बता हो अगर हाँ 12th के बाद आप इंटर्वियो के लिए जा रहे हो तो बता सकते हो otherwise it is not important important यह है कि उस company के लिए जिस भी job के आप अप्लाई कर रहे हो उसके लिए क्या important है कौन से education qualification important okay third thing is आप अपने experience बता सकते हो और अपने qualities बता सकते हो अगर आप अपने quality बता रहे हो तो examples के साथ बता हो या फिर proof के साथ बता हो ताकि कोई भी interviewer आपके जो भी आप जवाब दे रहे हो उस पे believe कर पाए number two never say your strength or weakness opposite to the company's requirement अब इस case में क्या करना है जब भी आप से interviewer पूछता है कि आपका strength और weakness क्या है तो यहां पे आपको answers जो आपके strength है वो strength job के favor में ही होना चाहिए इसके opposite में नहीं होना चाहिए जैसे अगर job जो job के लिए अपने अप्लाई किया है उसमें एक smart learner की एक quick learner की या फिर एक passionate person की ज़रूरत है और उस वक्त आप अपना weakness यह बोलते हो कि आप slow learner हो और आप चीजों को धीरे धीरे करते हो या फिर आप चीजों को लिए के passionate नहीं हो तो उस वक्त आपकी जो job मिलने की chances है वो कम हो जाएंगे और कोई आपको क्यों लेना पसंद करेगा अगर जो job है उसमें एक passionate बंदे की या फिर एक smart learner या quick learner की जरूरत है requirement है उस वक्त इंटर्विवर उसी candidate को हायर करना प्रिफर करेगा जो उस चीज के लिए capable होगा तो उस case में आपको वैसे ही strength बताना होगा जो बिलकुल जॉब के related हो या जॉब के फेवर में हो तो अगेंस में आपको नहीं बोलना है नमबर थर्ड जो आपको जॉब इंटर्विव में बिलकुल भी नहीं बोलना है वो है negativity about your previous job और previous company तो इस case में आपको अगर आपने इससे पहले किसी और कंपनी में काम किया है तो उस company की बुराई नहीं करनी है यानि कि वहाँ का अपने जॉब के बारे में या बॉस के बारे में कलीक्स के बारे में या वहाँ का जो environment उसके बारे में कुछ भी negative नहीं बोलना है अगर इंटर्विवर ये पूछते आप से कि आप नए जॉब की तलाश में क्यों हो या फिर आपको पूरानी company में क्या अच्छा नहीं लगा या उस जॉब में क्या अच्छा नहीं लगा तो इस case में आप में भी ये answer कर सकते हो कि वहाँ का environment अच्छा नहीं था नेक्सट अगर आप कही और जाते तो वहाँ पर जाकर आप ऐसी चीज़े कर सकते और ये सारी चीज़े भोल सकते हो इसके जगए आपको क्या करना है कि आप ये बहु सकते हो that you are looking for a new experience or new challenges ये भी बहु सकते हो कि एक नया करियर पात की तलाश में हो तो यह सारी चीज़े क्या है पॉजिटिव वे में जा रहे हैं नमबर फूर नेवर से दाट आट आपको बिल्कुल भी नहीं बोलना है इंटर्व्यू के दौरान जब आपसे इंटर्व्यूर यह पूछते कि आप कंपनी को जॉइन क्यू करना चाहते हैं या आप जॉब क्य पर एक जुण करूं कर दो आपसे आपको आशाल की चाहिए चाहिए और छोंड कर रहे हैं नमबर फिफ्ट यह Dhips लोगना चाहते हैं इता है इंटर्व्यूर आप सा अडrí पूंशन आंप जो कि रहे साथीय आप में जतना चाहिए पोछते लिकिन उस वक्त आप को एक कोई या job से related, job profile से related आप पूछ सकते हो, लेकिन आपको answer में यह नहीं पूछना है कि आपका salary package कितना होगा, ठीक है, आपको उस वक्त निगोशियेट नहीं करना है, आपको अलग से उफर की जाती है, लेकिन उस वक्त जब आपसे यह कहा जाता है कि आप कोई question कर सकते हो, तो वहा और सब्सक्राइब कर सकते हैं. चीजों को आपको यह डिसाइट करना होगा उसे पहले कि आपको कौन से कौशिश करना है और कोशिश करो जादे तर आप आंसर पॉस्टिव यह दो निगिटिव आंसर करने की कोशिश मत कीजेए क्योंकि इससे आपके जॉब जो मिलने के चां अगर आपको जौप से रिलेटेड कोई कोई करना है या आप चाहते हो कोई और वीडियो आना चाहिए तो वह पेलेंज सकते हो सो थांक यू आ सो मुझ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर